रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। भोपाल सागर मार्ग बंद। बेगुंज तहसील तहसील में जोरदार बारिश के कारण हुआ बंद। माला बेरखेड़ी रोड बंद। बर्री रोड बंद। बेगमगंज के आगे परासरी नदी के रिपट्टे पर पानी आ जाने के कारण रास्ता हुआ बंद। बीना बाँध परियोजना के आठों गेट बंद कर दिए गए थे, जिसकी वजह से पानी का बहाव रुक गया था। पानी का बहाव न होने की वजह से पानी स्थिर हो गया था और बारिश हुई, इकट्ठा हुआ और नदी नाले में पहुँचने लगा, जिसकी वजह से रोड बंद हो गया था। वाहन चालक रिपट्टे से पानी उतारते करते रहे इंतजार। बेगुंज की गलियों में पानी भर गया, कई घरों में पानी भराया। लगभग दिन भर से बारिश के कारण, तेज बारिश के कारण जनजीवन पूरी तरह से हुआ अस्त व्यस्त। आज दिन भर से ही झमाझम बारिश का दौर जारी है। हलाली डैम का लेवल 1508 फीट है, जबकि अभी डैम डैम का लेवल 1502 फीट हुआ है। इस हिसाब से लबालब भरने के लिए छह फीट पानी की जरूरत है। विदिशा रायसेन के करीब चालीस हजार हेक्टेयर भूमि को हलाली बाँध से सिंचाई सिंचित किया जाता है। मध्य प्रदेश में हो रही मूसलाधार बारिश, मौसम विभाग ने कई जिलों को किया अलर्ट जारी। मध्य प्रदेश में भारी बारिश का दौर जारी है। इस समय मध्य प्रदेश के दो वेदर सिस्टम सक्रिय होने के कारण प्रदेश में दो तरह का मौसम देखने को मिल रहा है। प्रदेश में दो तरह का मौसम देखने को मिल रहा है। कई जगह पर भीषण बारिश का दौर जारी है। कई जगह पर लोग उमस भरी गर्मी से परेशान नजर आ रहे हैं। इसी बीच मौसम विभाग की एक तरफ राहत भरी खबर सामने आई है, जिसमें मौसम विभाग की तरफ से मध्य प्रदेश के कई जिलों के लिए भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। विदिशा, भोपाल, सीहोर, हरदा, बुरहानपुर, रायसेन, नर्मदापुरम, बैतूल, छिंदवाड़ा, सागर, नरसिंहपुर, कटनी, मंडला और बालाघाट में भारी बारिश का मौसम अलर्ट किया गया है। इसके अलावा प्रदेश के अन्य जिलों में भी भारी और हल्की बारिश के साथ गरज चमक की स्थिति देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग की माने तो अभी दो तीन दिन तक स्ट्रांग सिस्टम एक्टिवेट है, जिससे पूरे प्रदेश में 22 से 24 अगस्त को झमाझम बारिश होगी। इस दौरान पश्चिम मध्य प्रदेश के मुकाबले पूर्वी मध्य प्रदेश में भारी बारिश होने के आसार हैं। इसलिए घर से निकलते समय बारिश का इंतजार जरूर करें और मौसम विभाग की जानकारी जरूर करें, जिसकी वजह से आप परेशानी से बच सकें। रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट।